ताम लेकूम गाइज कैसे हैं आप सब तो देखिए आज हम बनाने जा रहे हैं सूजी का हलवा जो बच्चों के लंच बॉक्स में देंगे बहुत ही टेश्टी बनता है तो जिसके लिए देखिए हमने 500 ग्राम सूजी लिए 500 ग्राम सक्कर ले लिए सूजी अभी थोड़ा हम निकाल लेंगे इसमें से एक्स्ट्रा होने पर तो चलिए देखते हैं गैस के तरफ ने ये पैन चड़ा दिया है और गैस कॉन कर देंगे अगर आपके पास घी है तो आप घी उसकर सकते हैं तो देखिए इसमें तीन छोटा चमज रिफाइंड ओयल डाल दिया है और इसके गरम होते ही हमें सूजी को बूंच लेना है तेले मार अच्छ से हो गया तो अब हम इसमें सूजी डाल देंगे इस तरह से और सूजी को बढ़ियां से हम भूंच लेंगे पांच मिनट तक हमें फेम को हाई करके इसमें भूंच लेना है फिर जब सूजी हलका भूंच पर आ जाया तो इसे स्लो कर लेना है फिलेम को तो पांच मिनट तक हम इसे गुलाबी होने तक इसे तरह बूंच लेंगे तक हम बूंच लेंगे तो बड़े बटन भी निकालेंगे और इसमें थोड़ा सा ओएल और डाल देंगे तीन चमशे करीब करीब तेल भी मारा हो चुका है गरम और इसमें डाल देंगे हम एक लाइशी मुझ खोल कर अज़िए अज़िए तो इसमें हम सक्का डाल देंगे थोड़ा पानी डाल देंगे और इस तरह से चला देंगे ताके सक्कर हमारी अच्छे से घुल जाए तो अब इसमें हम डाल देंगे सुजी इस तरह से पांच मेट में कितनी पटा पट हमारा सुजी खालो बनके तयार हो गया तो तीज लिए और इस अच्छे सम चमस से चला लेंगे कुछ ड्राइफ रूट्स डाल दीए देखिए भूझने के टाइम पर इसे तरह हम धेरे देरे इसे भूझ लेंगे आज पूम स्लो कर लेंगे अब फटा फट इसे कुछ टांटक भूझ लेंगे इस तरह से घ्रम्यारशूया में बूंच लेना है हलवे को देखिए कितना बढ़िया सा अल्वा बनाया हमारा सूजी का कुछ टांटक इसी तरह हम भूंच रहेंगे इसे देखे कितना बढ़ियांसा सूजी का हल्वा हमारा बनकर तयार हो चुगा तो हल्वा तो कही तरह से बनता है लेकिन आज हमने बहुत ही जल्दी वाला हल्वा बनाया है फटाफफट 5 मिनट में तो अब इसे हम सर्फ करेंगे थेखिए गाइस किता बढ़ियां सा हल्वा हमारा बनकर तयार हो गया है देखिए कितना टेश्टी बना है और फटा फट पांच नुट में ही बन गया हल्वा तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही हूँ तो प्लीज लाइक करें सेर करें और चैनल को सब्सक्राइब परना बिल्कूल न भूलें हला अफिस